तो पहलो एवरीवन, वेलकम वेलकम बाक टो मै चानल, कैसे हैं आप लोग होब आप से बच्छे होँगें ? Manchurian ाण किसे नहीं पसंद है ? बहुत सारे लोगों को pancakes Panir Manchurian पसंद आता है तो बहुत सारे को Wheat Ibog recipes Manchurian आयए लेकिन आज में बनाओंगे Oats Manchurian यह बहुत ही healthy recipe है, थोड़ी सी unique है और यह जटपट बनके तयार हो जाती है, तो आप भी इसे ज़वी ट्राइ करें, तो चलते हैं बनाने के तरफ Oats Manchurian Oats Manchurian बनाने के लिए यहां पर मैंने Half Cup Oats का पाउडर लिया हुए, उसके बाद आड़ करेंगे इसमें 2 हरी मिर्च चौप की हुई, थोड़ा सा लसन चौप किया हुई, एक इंच अद्रक चौप किया हुई, फिर आड़ करेंगे इसमें एक छोटा प्यास चौप किया फिर आड़ करेंगे शिम्रक मिर्च चौप किया लास मैं आड़ करेंगे लास राज करेंगे यानि पद्टा को जोगा सा चौप किया हुअ, तो यह फिर फिर थोड़ा सा चिली फुलेक्स कर रहे हुए, फिर एम इसमें 13 नमक डाल hen कि बाद फिर और श्यूफ नमकम कर नें do mix करने के बाद अभ हम अइस का एक डौ लगाएंग तो यहां पे मैंने पानी लिया हुआ है और थोड़ा-्थोड़ा पानी एड करके तो जैसे मैंने आपको बोला कि मैंने नॉर्मल ओट्स को ग्राइंड कर लिया था और उसका पाउडर बना लिया था आप चाहो तो पहले ओट्स को हलका सा रोस्ट भी कर सकते हैं उसके बाद उसका पाउडर यूज कर सकते हैं लेकिन मैंने यहां पे डारेक्ट ही उसका पाउ बन जाएगा तो ठीक है अगर आपको लगे कि बहुत ही जादा गीला हो गया तो थोड़ा सा ओट्स और आप आड़ कर सकते हैं तो एकदम से परफेक्ट है तो अब हम हम हैंड वॉच कर लेते हैं उसके बाद मैंने यहां पे एक प्लेट लिया हुआ है और अब हम मंचूरिन प्रोसेश बनाएँगे और इस तरीके से थोड़ा हम डो ले लेंगे और हाथ हो से इस तरीके से हम इसri seven balls बना लेंगे तो जैसे नॉर्मल मंचूरिन बॉल बनाते है असी तरीके से हम बनाएंगे तो यहां पर मैने पहला बना लिया है तो अब तो हम सेम प्रोसेस को फॉलो करके सारे बना लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे मंचूरेन बॉल्स बन गया है अब उनको ले चलते हैं फ्राइ करने के लिए तो मैंने तेल अलड़ी रख दिया था गरम होने के लिए तो तेल हमारा गरम हो गया है बहुत ज़ादा गरम नहीं होना चाहिए तो जब यह गरम हो जाएगा तो हम एक एक करके इसमें मंचूरेन बॉल्स आट कर देंगे और फ्लेम को मैंने यहाँ पर मीडियम कर दिया है और एक बार में जितने आ रहे हैं उतने डालने के बाद इसे अब हम अच्छे से फ्राइ करेंगे मंचूरेन उन्हें भी फ्राइ कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मंचूरेन बॉल्स मैंने काफी अच्छे से फ्राइ कर लिए हैं और अब हम चलते हैं थोड़ी से ग्रेवी बनाने के लिए मंचूरेन की तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं ग्रेवी बनाने के लिए यहां पर मैंने एक पैन रखा हुआ है और ग्यास कॉन कर देंगे और पैन को हम हलका सा गरम होने देंगे उसके बाद मैं इसमें आड कर रही हूँ आप कोई भी ओई यूज कर सकते हैं तो यहां पर मैंने बहुत ही थोड़ा सा ओईल डाला है उसके साथ यहां पर शलिट कर दे मैं एक इंच चॉप किया हूँ लसन आड कर देंगे उसके बाद इसे अच्छे से मुँद्स आड कर लेंगी थोड़ा फ्राई हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें प्यास आड कर लियू हूँ तो मैंने रफ Fresh Chefs के लिए दे acceso कर लियासब मो निlor प्यास अच्छे करने के बाद यहां पर में चाहट कर रहे हूं तो इसे भी मैंने रफली चॉप किया है क्यूब्स में तो इसे भी हम कुछ सेकंड्स क्लिए फ्राई कर लेंगे बहुत जादा फ्राई नहीं करना है जब श्रिम्रा मिच हलका सा ट्रांसपेरेंट अब तब तक alt कपर हम अब मेंसारी छीज अच्छ से व्राइक कर लिए हैं अब हम एर्ट करेंगे स्मय स्थारी अफ़ाइड़ पर में 1 टीबल स्पून सुया स्से अड कर संपा रही है कि उसके बाद आड्डा करेंगे स्मय रेड चली सॉस तो यहां पर मैंने टू टेबल स्पून एड़ किया है और यह दोनों सॉस डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम आड़ करेंगे इसमें टोमैटो केचप तो यहां पर मैं टू टेबल स्पून एड़ कर रहे हूं आप टू या थ्री टेबल स्पून यूज कर सकते हैं अपने टेस्ट कर कॉड़ी उसके बाद आड़ करेंगे इसमें हम ग्रीन चिली सॉस तो यहां पर मैं वन टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस आड़ कर रहे हूं और यहां पर मैं 1 tablespoon vinegar भी आड़ कर रही हूँ और सभी sauce को डालने के बाद इसे अच्छी से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम सारे sauce को कुछ seconds के लिए सिफ पकाएंगे बहुत जाद इसे नहीं पकाना होता है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह भी थिक लग रहा है मुझे तो मैं थोड़ा सा पानी आड़ करूँगी तो यहां पर मैं अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी आड़ क अगर आपको ड्राई चाहिए तो आप इसमें मंचुरियन बॉल्स आड़ कर सकते हैं और अगर आपको जादा ग्रेवी वाली चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और आड़ कर सकते हैं तो मैंने थोड़ा सा पानी आड़ करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है तो ह हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वापस हम इसे कुछ सेकंद्स के रिए पकाएंगे जिससे क्या हो कि कॉन फ्लार कर जो टेस्ट है वो चला जाए और वो पक जाए थोड़े देर के लिए तो यहां पर देख सकते हैं ग्रेवी हमारी पॉफेक्ट है तो इस स्टेज पर हम ए इसे पांच मिट और पकाएंगे जिससे क्या हो कि जो मंचूरियन बॉल से उसमें जो हमने ग्रेवी बनाई वो अच्छे से अंदर चली जाए तो पांच मिन हो गया है मैं ग्यास कॉफ कर लिए और हमारा जो ओट्स मंचूरियन वो रेडी हो गया है तो आप देख सकते हैं और अब हम ले चलते हैं इसको सर्फ करने के लिए मैंने एक सर्विंग बोल में निकाला हुआ है आप देख सकते हैं तो देखा आपने ओट्स मंचूरियन बनाना कितना असान है और यह बहुत ही हेल्दी हो बहुत ही एजी रेसिपी है तो आप भी से बना सकते हैं तो आई ह लाइक शेयर कॉमेंट और सब्सक्राइब मैं चानल हापी कुकी